इस वीडियो को आप एक मिनट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हम फिर से वापस आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। तो गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस हमारी बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, comment करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। गाइज, हम बहुत सारे वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं, पूरे न्यूज़ से रिलेटेड जो भी वायरल मटेरियल होता है, जो भी बड़ी-बड़ी डिबेट होती है, सबका हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल से बने रहिए।
हम बात करेंगे भारत की। आप लोग जानते हैं कि भारत में आजकल एक प्रोटेस्ट चल रहा है, फार्मर्स प्रोटेस्ट चल रहा है, जिसको लेकर काफी अजीब अजीब सी न्यूज भी हमें देखने को मिलती है और बहुत अफसोस भी होता है। और आज भी मैंने देखा कि बल्कि आज क्या कल 26 जनवरी को जब रिपब्लिक डे होता है तब भी मेरा ख्याल था कि हम बहुत अच्छे से हमारे जो इंडियन गेस्ट आएंगे हम उनके साथ शो करेंगे और बड़ा अच्छा लगेगा, लेकिन अफसोस ये हुआ कि कल बहुत ज़्यादा हंगामा हुआ इंडिया में, दिल्ली में स्पेशली जो फार्मर प्रोटेस्ट चल रहा है उसको लेकर, और ऐसा नहीं होना चाहिए। और यहाँ पे मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि जो हमारे पाकिस्तानी बड़ी खुशियां मना रहे हैं, जिसमें बहुत से लोग हैं, जैद हामिद साहब हैं, उनका ट्विटर मैंने देखा और बहुत से लोगों का ट्विटर देखा और न्यूज़ भी मैंने देखी, तो उसमें बड़ी जी खुशी का इजहार किया जा रहा था कि फार्मर प्रोटेस्ट में जो है वो सिख कम्युनिटी ने कोई अपना फ्लैग लगा दिया, इंडियन फ्लैग हटाकर, या फिर ये कि शायद खालिस्तानी फ्लैग था, क्योंकि मैं इतना ठीक से नहीं पहचानती उस फ्लैग को, I am so sorry for that, लेकिन कोई ना कोई फ्लैग था, चाहे वो खालिस्तान का फ्लैग था या वो सिख कम्युनिटी का फ्लैग था, वो लगा रहे थे कोई, और उसको बहुत लेकर यहाँ पे बड़ी खुशियां मनाई जा रही थी। तो मैं उन लोगों से कहना चाहूंगी कि सबसे पहले आप अपने आप को देखें और अपनी खैर मनाएं, क्योंकि ये एक अजीब सा हमारे यहाँ इंडिया पाकिस्तान, हमारे एशिया एशिया साइड पे हम हम लोग किसी दूसरे को तकलीफ में देख के खुश बहुत होते हैं। ये बात मुझे समझ नहीं आती। अगर कोई दूसरा परेशान है या किसी तकलीफ में है तो दूसरे के जो नहीं होता उस सिचुएशन में उसके घर में पार्टी होती है। ये ये एक हमारे यहाँ एक एक मेंटालिटी है जो स्पेशली हिंदुस्तान पाकिस्तान में है। और उसी चीज की एक झलक मैंने देखी कि जब ये सब कुछ हो रहा था, ये सारा हंगामा चल रहा था भारत में, और अभी तक मतलब कुछ ना कुछ उसके उसको मैं देख रही हूँ कि चल रहा है, और अभी भी डिबेट्स जो मैंने देखी टीवी पे उस पर इसी के ऊपर बात हो रही है। वो लेकर पाकिस्तान में लोग बिला खुश हो रहे हैं, पता नहीं क्यों खुश हो रहे हैं, मुझे इनकी खुशी की समझ नहीं आ रही। आप इतने खुश हो रहे हैं तो फिर इस, अगर आपको इस तरह की बातों से खुशी होती है तो फिर तो आप लोगों को बलूचिस्तान के ऊपर भी बहुत खुश होना चाहिए, क्योंकि बलूचिस्तान में भी अक्सर पाकिस्तान का फ्लैग जो है वो हटा दिया जाता है, जला दिया जाता है, फाड़ दिया जाता है, वहां पे भी लोग प्रोटेस्ट करते हैं और वहां पे भी लोग बाहर निकलते हैं और जो स्टेट है और जो एजेंसीज हैं उसके खिलाफ नारे लगाते हैं, तब तो आप लोग कोई खुशी नहीं मनाते, तब तो आप लोग बिल्कुल नहीं कहते कि वाह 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 कितने बहादुर लोग हैं, कितना जबरदस्त काम कर रहे हैं, तब तो आप लोग ऐसा कुछ नहीं बोलते। तो फिर अगर भारत में ऐसा हो रहा है तो फिर आप लोगों को किस बात की खुशी हो रही है? मुझे मुझे ये चीज कभी भी समझ में नहीं आई कि हम दूसरे की तकलीफ पे खुश क्यों होते हैं, चाहे वो आ, दो कंट्रीज की बात हो, चाहे वो किसी इंडिविजुअल की बात हो, चाहे वो ट्विटर पे बात हो, चाहे वो यूट्यूब पे बात हो, या कहीं भी, हमारा एक अजीब सा रवैया है, अजीब किस्म के हम लोग हैं, हमें बड़ा मजा आता है किसी को परेशान करके। अभी जैसे लास्ट एक वीक पहले तक जो है वो लोग मुझे अभी तक बल्कि कर रहे हैं, मैं ये क्यों कहूँ अभी नहीं हो रही है, इतनी ज्यादा ट्रोलिंग हो रही है, मेरे बारे में गलत न्यूज फैलाई जा रही है, मुझे उल्टा सीधा बोला जा रहा है, मुझे अब्यूज किया जा रहा है, मुझे हैरेस किया जा रहा है, कुछ भी मतलब कर रहे हैं और बड़े खुश होके कर रहे हैं। और आ, समझ में नहीं आ रहा कि मैंने ऐसा क्या कर दिया कि मेरे पीछे सब लोग पड़ गए हैं कि ये एजेंसी की है, ये आईएसआई की है, ये ये है, ये वो है। मुझे मतलब बगैर किसी प्रूफ के, बगैर कोई दिमाग लड़ाए आप लोग इस तरह की बातें करते हैं अपनी तरफ से, जी ये तो इंडियन चैनल से पैसे लेते हैं, पता नहीं क्या क्या। खैर I don't want to repeat all that कि मैं उसको दोबारा से रिपीट करूँ, वो सब कुछ जो फजूलियात हो रही थी और अभी तक हो रही हैं, क्योंकि हमारे यहाँ जो लोग हैं हिंदुस्तान पाकिस्तान में, उनको बहुत मजा आता है कि वो लोगों को परेशान करे, लोगों को बिला वजह में तंग करे, जिसका जिसे कहते हैं ना, ना लेना ना देना, फिर भी लगे हुए। तो आ, सबसे पहले आ, कुछ आ, मैं अपने लोगों को ये कहना चाहूंगी, अपने लोग मैं दोनों को कह रही हूँ, पाकिस्तान वालों को भी और इंडियन फ्रेंड्स को भी, कि अपनी बहनों को, अपनी बेटियों को बहुत मजबूत बनाएं। उनको बताएं कि जी जब आप काम करने निकलेंगी तो आपको तरह तरह से रोका जाएगा, आपको बात नहीं करने दी जाएगी, आपको काम नहीं करने दिया जाएगा, आपको सच भी नहीं बोलने दिया जाएगा। और अगर इत्तेफाक से, जैसे कहते हैं ना कि आपने थोड़ा सा बेहतर काम कर लिया और आपके दाएं बाएं लोगों को लगा कि ये कहीं बढ़ती ना चली जाए आगे, तो आपको रोकने की भी कोशिश की जाएगी। तो उस सूरत में चाहे आपको वो लोग हैरस करें, चाहे आप आपको उल्टा सीधा बोले, चाहे आपको अब्यूज किया जाए, ट्रोलिंग हो, कुछ भी हो, आपने काम करना कभी भी नहीं छोड़ना है, क्योंकि आप अपने काम से ही आगे बढ़ सकते हैं। And I am really thankful to my father. उनकी आप पिक्चर भी देख सकते हैं पीछे जो इधर लगी हुई है black and white picture frame में, कि उन्होंने मुझे बहुत कॉन्फिडेंस दिया। मेरे मेरे दो बड़े दो बड़े भाई हैं और I am the youngest one. और हमेशा वैसे मैं लड़कों की तरह ही रही हूँ, जब भी आपने देखा ना मुझे झुमके पहनने भी नहीं आते, वो दिन भी झुमका गिर गया था तो सब लोग मेरे पीछे पड़ गए। तो लेकिन अभी भी पहनूंगी किसी वक्त, अभी आज मैंने नहीं पहने। तो मैं ये बता रही थी, मेरे फादर ने मुझे बहुत कॉन्फिडेंस दिया and I am so much thankful to him कि आई आई होप कि वो जहां भी हैं वो मुझे देख रहे हैं and he must be proud of me कि अगर वो आज होते तो मेरा ख्याल है वो बहुत खुश होते कि मेरी बेटी जो है आ, वो इंडियन चैनल पे भी जाती है और मेरी बेटी जो है वो आ, बैठ के इंडियन पैनलिस्ट के साथ बात करती है और शो करती है बिकॉज़ हमेशा मेरे फादर ने मुझे बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस दिया। तो आ, उसी वजह से मैं आज भी आपके सामने बैठी हूँ, मैं हंस रही हूँ, मैं मुस्कुरा रही हूँ और बिल्कुल जो लोग मुझे ट्रोल कर रहे हैं, जो लोग मुझे उल्टा सीधा बोल रहे हैं, वो आप लोग करते रहिए क्योंकि ज़ाहिर है आपकी नेचर है, आपकी नेचर को तो मैं नहीं चेंज कर सकती और फेक आईडीज के साथ हों चाहे ओरिजिनल आईडीज के साथ हों, आप लोग लगे लगे रहे यार, और क्या है लाइफ में। चलो अगर इस बात से आपको खुशी मिलती है तो I am happy for you guys कि आप लोग किसी चीज से तो खुश हो रहे हैं ना, चाहे आप किसी को बिला वजह में तंग करके खुश हो रहे हैं, किसी को खामा खाई में आ, बुरा भला कह के खुश हो रहे हैं, तो चले ऐसे ही सही। बाकी तो आपको पता ही है कि जो काम है वो मैंने करना नहीं छोड़ना है और मैंने अपने शोज भी बनाने हैं, मैंने आप लोगों से बात भी करनी है और कोई करे ना करे बेशक मेरे बाद सही, मेरे बाद की जनरेशन, उसके बाद की जनरेशन, लेकिन कहीं ना कहीं जाकर एक दिन ऐसा जरूर आएगा जब इंडिया और पाकिस्तान के टर्म्स बेहतर होंगे और लोग एक दूसरे से इस तरह से नफरत नहीं करेंगे। खैर हम आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं कि मोदी जी जो हैं, मोदी जी जनाब जो है वो वैक्सीन लगा रहे हैं धड़ाधड़ लोगों को अपने, और वो भी फ्री में। और आ, उनको चाहिए था कि यार उसी पैसों का कोई मिसाइल शिजाइल बना लेते ना आप। वैक्सीन का क्या है, वैक्सीन तो फ्री में भी आ जाती है, अब हम लोग लेंगे ही ना, आप हमारे से कुछ सीख लिया करें मोदी जी, ऐसी ऐसे कोई इतनी बुरी बात नहीं है। माना कि आपके जो टर्म्स है वो पाकिस्तान के साथ अच्छे नहीं है, पाकिस्तान की गवर्नमेंट के साथ अच्छे नहीं है, नवाज शरीफ साहब के साथ अच्छे थे, इमरान खान साहब के साथ नहीं है, लेकिन इमरान खान साहब से कुछ तो सीखा जा सकता है ना कि मतलब पैसे कैसे बचाते हैं और फ्री की चीजें कैसे लेते हैं। तो आप देखें उन्होंने जो है वो वैक्सीन भी फ्री में ले लेनी है और आपने जो है वो इतने पैसे लगा दिए और अपने लोगों को आप वैक्सीन लग, लगा रहे हैं फ्री में, उससे क्या फायदा होगा? थोड़ी सी वाह वाही हो जाएगी बस, नथिंग मोर देन दैट। तो उससे आपको थोड़ा सा जो है ना वो इमरान खान साहब से सीखने की बहुत सख्त जरूरत है कि ये वैक्सीन जो आप फ्री में ले सकते थे उसके ऊपर आपने इतना पैसा जाया कर दिया। अब हम लोग यूट्यूब पे जैसे बात करते हैं, लोग कहते हैं जी यूट्यूब से बड़ा कोई इनकलाब आ सकता है। मैं नहीं समझती कि यूट्यूब से किसी किस्म का इनकलाब आ सकता है, लेकिन ना हम बात करते हैं यूट्यूब पे और हमारी कोशिश होती है कि हम अपना जो भी आ, हमारी सोच है हम वो लोगों तक पहुंचा सकें और उसमें आ, अगर लोग कुछ सीख सकते हैं तो अच्छी बात है, नहीं सीख सकते तो कोई बात नहीं, हमें सिखा दें, हम भी सीखने को तैयार हैं।
ये वीडियो होता है यहाँ पर ख़त्म। आप यहाँ से ये वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। तो पाकिस्तानी मीडिया में आपने देखा होगा कल इतना नंगा नाच हुआ है खालिस्तान खालिस्तान का। तो पाकिस्तानियों मतलब ऐसे खुश हो रहे थे पाकिस्तानी जैसे भारत के टुकड़े हो जाएंगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, जबकि पाकिस्तानियों को पता है कि ऐसा कुछ घंटा होने वाला नहीं है। आपको ही पता है कि कल भारत के पुलिस वालों ने एक भी गोली नहीं चलाई। वो अपने आप को डिफेंड करते रहे, या तो अपने आप को ट्रैक्टर के नीचे आने से बचाते रहे, या ट्रैक्टर का जो पागल ड्राइवर, जो हरामखोर ड्राइवर पागल था, उस पर लठ बरसाने की कोशिश करते थे, और या तो आंसू गोस, आंसू गैस के गोले चलाने की कोशिश की। उनके पास, उनके ऊपर से ऑर्डर नहीं थे कि आप गोली चलाएं, नहीं तो आप समझ सकते हैं गोली चलाते तो बहुत सारे लोग मर जाते और भी दंगा बढ़ता। तो पुलिस, पुलिस वाले भी बेचारे क्या कर सकते थे। आप देख सकते हैं ये यहाँ पर ये, ये सरदार जी हैं, ये जो पुलिस वाला है ये लंगड़ में एक रोटी ज़्यादा मांग रहा था शायद, तो इस पर ये मतलब उन्होंने तलवार मारने की कोशिश की। मतलब हद है यार, हद है। कितने सालों की मेहनत, इतनी इज्जत एक पल में गंवाना हो तो इनसे कोई सीखे। जाओ भैया लाल किले कोई गुरुद्वारा बना दो, वहाँ पे आप झंडा फहरा दो, क्योंकि आहलूवालिया जी ने लाल किले में कब्जा किया था तो वही रिपीट कर दो। मतलब क्या बोलूँ मैं उन समझदार सिखों से, आपको भी पता है सिख 99% सिख देशभक्त है, इसमें कोई दो राय नहीं है। उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इन बेवकूफ़ों को डिफेंड ना करें। खालिस्तान बनाएंगे आप, आप दिल्ली में रह रहे हैं, आप मुंबई में रह रहे हैं, आप राजस्थान में रह रहे हैं, एमपी में रह रहे हैं, बिहार में रह रहे हैं, यहाँ पे भी खालिस्तान बनाएंगे, फिर से एक पार्टीशन करेंगे, फिर से पाकिस्तान जैसा हाल करेंगे। वहाँ से माइग्रेशन हुई, अब यहाँ से माइग्रेशन करके आप पंजाब में जाके अपना खालिस्तान बनाएंगे। उन कुत्तों, उन हरामखोर कैनेडियन के हाथों बिक कर ये हरकतें करेंगे। इन लोगों को डिफेंड ना करें, बिल्कुल भी ना करें। मतलब रिक्वेस्ट है, अगर समझदार सिखों से अगर आप सुन रहे हैं तो, अगर एक आध कोई भी सुन रहा है तो इन बेवकूफ़ों को डिफेंड ना करें। आपको किसान आंदोलन का सपोर्ट करना खुलकर करें, किसानों से बोल दें अगर सरकार नहीं सुन रही है तो आप पार्टी बनाएं, अपनी एक कैंडिडेट खड़े करें, इलेक्शन जीत जाए, बहुमत में आए। ये कानून क्या, कोई भी कानून ख़त्म करके आप तो ऐसा कानून बना दें कि आपको जो सूट करे, लेकिन इस तरीके की हरकतें ना करें। गणतंत्र दिवस पर इस तरीके की हरकत करके आपने कल कितने करोड़ों हिंदुस्तानियों की नींद रात को मतलब उनकी ख़राब कर दी, उनमें से मैं भी एक हूँ। तो मैं उन मतलब उन सिख भाइयों से रिक्वेस्ट करता हूँ जो समझदार हैं, इन बेवकूफ़ों, इन बेवकूफ़ों को समझाने की कोशिश करें, कोई ऐसी हरकतें ना करें। हालांकि दुश्मन तो खुश होगा ऐसी हरकतों पे। लश्कर वाले और जो भी जैसे मोहम्मद वाले बोल रहे होंगे रिलैक्स बॉयज़, हमें तो आज कुछ करना ही नहीं पड़ा, यहाँ पर तो कुछ अलग ही चल रहा है। मतलब आप समझ सकते हैं दोस्तों, अब क्या बोलूँ मैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ बिल्कुल लाइक ना करें, जो कुछ करना करें। बहुत मूड ख़राब है कल के दिन के बाद से। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।